है जी बेटा क्या हाल है जी आप सब का वोफिली आप सब सब सही होंगे सेफ होंगे अपने घरो में तो मैं एक छोटी सी वीडियो ला रहा हूँ Capital Acid के मीनिंग पर क्यों कुछ डाउट समच्छों के Capital Acid में तो उस चीजी को क्लियर करने के लिए Capital Acid, Capital Gain का एक बहुत important इसा है कि जब हम Capital Gain का चैप्टर पढ़ते हैं तो हमें बूला जाता है कि There must be a transfer of Capital Acid मले अगर चीज Capital Acid ही नहीं है तो Capital Gain का charging section तो attractive नहीं होगा तो लो देखें study material में क्या लिखा गया है कि Capital Acid क्या होता है देखो जी Capital Acid जो है definition दिए है section 2, subsection 14 में जिसमें अब हम पढ़ना शुरू करेंगे देखते हैं क्या लिखा हुआ According to section 2, subsection 14, Capital Acid means property of any kind held by an SSE whether or not connected with this business or profession Definition को अगर इतना ही पढ़े, मैं कई बार बोलता हो तो यह बात पहले भी तो ऐसा लगता है कि जैसे हर चीज ही Capital Acid क्योंकि क्या होला, property of any kind Any kind मतलब movable, immovable, held by SSE चाहे वो उससे business profession से connected है, चाहे नहीं है चाहे बीजनेस के लिए use हो रही है, या personal purpose के लिए use हो रही है अगर यह definition यहीं होती है, के साथ कुछ exceptions ना होती है पस यहीं बंद हो जाती है, फिर तो बेटा बहुत problem हो जाती है ऐसा नहीं है, इसमें कई exceptions है, जो भी आगे हम देखेंगे जो जिसको थोड़ा आगे लिके चलते हैं थोड़ा मैं आपको दबारा बता दूँ कि दो इससे हैं, capitalized में A part ने कहा, property of any kind, held by SAC चाहे Venus के साथ समंदित है, चाहे नहीं है B part क्या कहता है, सुने B part कई बार थोड़ा ignore सा हो जाता है, ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है which has invested in such securities in accordance with SEBI regulation कहता कोई भी security जो FI के पास है, जो यहां investment करने आते हैं अब अगर आप market में interest लेते हों, तो रोज का जो trade होता है, तो उसके data आते हैं market end होते ही, उसमें आप देखते हैं, FIs हमारी market में क्रोड़ों रुपे की trading रोज की करते हैं 2000 क्रोड, 8000 क्रोड, ऐसा, समझें कि नहीं तो यह FIs बड़ा जाना पचाना नाम है, वापिस आते हैं, definition का analysis A part ने कहा कि प्रॉपर्टी ओफ एनी काइंड movable, immobile, held by SEC, चाह वो बीनस के लिए है, चाह नहीं है B part ने कहा कि कोई भी security जो FI hold कर रहा है, वो भी capitalized होगी अब यह ऐसा क्यों कहा, मने कि हमारा ज्यादा आपको पता न, problem हमारे पढ़ाने के तरिके में क्यों कहा ज्यादा है, समझें कि नहीं, पिटा यह क्या होता था, कि जो FIs है अब FIs यहां trading कर रहे हैं, अपना पैसा invest करते हैं, उस पे उन्हें फाइदा नुकसान तो होते ही है, gain loss तो होगा जब trade करोगे उनको भी obvious है tax लगता होगा, जब तक यह B part नहीं था, तो उसमें थोड़ा conflict था अब FIs regularly मानलो trade कर रहा है, रोजी खरीद बेच कर रहा है, तो हमारा income tax department तो यह भी कह सकता है कि आपके लिए यह चीज stock and trade है, तो आप PGBP की तरह tax दो FI कहें कि नहीं नहीं, हमारे लिए यह stock and trade नहीं है, हमारे लिए तो यह capital asset है, हम STCG, STCL, LTCG, LTCL जिससरा आपको पते ही है, इसे साब से tax देंगे, तो यह बड़ा confusion चल रहा था treatment का, उसमें FIs क्या करते होते थे, उसमें FIs जातर क्या करते होते थे, एक calculation लगा लेते थे कि फाइदा किसमें ज्यादा है, ज्यादा फाइदा उन्हें मेशा capital asset show करकी दिखता था, क्योंकि जब आप capital asset show करोगे, जो gain आएगा, उसमें 111A, 112, 112A, यह आपने सब में पड़े हुए हैं, इनमें maximum rate of tax को इतना ज्यादा नहीं है, अगर आप regular income की तरह शू करते हो, जैसे PG PGBP की आपकी income, sale value minus expense से करके, उस पर तो tax rate बहुत हाई हो जाता, समझें मेरी बात, कि अगर आप income minus expense से PGBP की heading में gain निकालोगे, उसके उपर तो as per the SSC slab, slab या flat rate जो भी है, वो अपलाई होगा, flat rate ही probably, but when आप capital asset treat करते हैं, तो capital gains के उपर तो rate सबके लिए एक limit पे जाके रुक जाता है, maximum rate कोई खास नहीं है इसमें, आपने पड़े हो हैं बेटा, आपको सारे पती है rate, तो FIs ज्यादा capital city दिखाते थे, तांकि उन्हें कम tax लगे, controversies होती थी, कहा जाता था कि तुमारे लिए stock and trade होना चाहिए, ये सारी controversy खतम कर दी गई, जैसे ही B part add हो गया, definition का, तो आपको पता चल गया, कि FIs के लिए, ये stock and trade नहीं treat होगी, securities क्या treat होगी, capital asset, और अपने capital gain वाले rules के हिसाब से text देंगे, अब, अभी तक हमारी बात क्या हुई है, कि A में तो आगया जी property of any kind of capital asset होता, B part आगया जी security held by FI capital asset होता, अब कौन सी चीज़ें capital asset नहीं होती, ये देखें, how it does not include, how it does not include का मतलू हो कि capital asset में ये चीज़ें नहीं आएंगी, पहली चीज़, stock and trade, any stock and trade, other than the securities referred in B, B वाली कौन सी securities हैं, कि जो securities किसके पास है, FI's, भाई, अगर FI उसे stock and trade भी दिखा रहा हो ना, ध्यान से सुन लेना पिटा, तब भी हमने क्या मानना है, capital asset, otherwise, कोई भी जो stock and trade item है, consumables है, raw material है, जो हमने बीना profession के लिए रख्या हुए है, उन्हें हम capital asset नहीं मानेंगे, जैसे jeweler है, उसके पास ornaments ready हैं और उसने आगे बेचने है, तो natural है, वो stock and trade है, उस पे वो PGP में tax देगा, capital gain नहीं देगा, क्योंकि वो land, इसमें इतनी चर्चा जो है, फिर इसी point पर हुई है, देखना भी द्वारा शुरू हो रही है, क्याता है, exclusion of stock and trade from the definition of capital asset is only in respect of sub-clause A above, not the sub-clause B, तो clear करने ही कोशी कर रहा है, क्याता है, जो A category items है, definition के दो पाट है, property of any kind, दूसरा जी, security held by FIs, A category items अगर आपके पास stock and trade की दर हैं, तो capital asset नहीं है, पर B category, मतलब कि security held by FI, हमेशा ही capital asset है, उसमें चाहिए वो stock and trade बोल रहा है, अपने मुझ से तब भी नहीं मानना, क्याता है, this implies, even if the nature of sub-security in the hands of FPI या FII is a stock and trade, उसके हाथ में stock and trade दिखरा आपको, फिर भी नहीं मानेंगे, same would be treated as a capital asset, and the profit on transfer would be a capital gain, तो भाई, यहां इन्होंने फिर बताया हुआ कि 2014 Finance Bill 2, 2014 Finance Bill 2, इसलिए मोधी 1 वहाँ start होता, आपको पता ही है, class में हम बात करते हैं, इसकी, clarifies that the income rising from transfer of sub-security would be the nature of capital gain, चाहे उनकी इंडिया में presence है या नहीं है, irrespective of the presence or otherwise in India of fund manager, यह आपका doubt है, थोड़ा सा, तो वो बलकुल clear कर दिया गया है, कि जो FIs थे उसमें एक confusion चलती थी पहले, they tend to treat it like a capital asset, whereas department कही बार कहता था stock and trade है, अब वो capital asset इसलिए कहते थे था कि capital gain का rate कम होता है, regular bonus income वाले tax से, तो अब उनकी एक तरह सुनवाई हुई है, confusions cut down होगी है, unnecessary litigation नहीं होगा, चलो जी और आगे बढ़ते हैं, अब capital asset में और क्या-क्या नहीं आता, personal effects, capital asset नहीं होते, personal effects, जो आप अपने खुद के लिए चीज़ें यूज करते हों, capital asset नहीं होती, यह बहुत layman वाली बात होगी, अगर यहीं रोग दी गई, ठीप जाना पड़ेगा, personal effect, that is to say, movable property, ध्यान रखें आप personal effect में, personal effect का मतलब रही है, कि अपने लिए जो चीज़ें हम यूज करते हैं, पर किसको पिक किया गया, movable होनी चाहिए वो चीज, including wearing apparel and furniture, held for the personal use by SSC, या any of the member of his family, जो उस पर dependent है, अब जैसे आपके घर पे समान पड़ा, आपके सामने चीज़े आने शुरू होगी, यह सोफा सेट लगा है, टीवी लगा हुआ, म्यूजिक प्लेयर लगा हुआ, डाइनिंग टेबल पड़ा है, यह सब हमारा घर का समान है, हमारे कपड़े हैं, और चीज़े हैं, laptop है, mobile phone है, calculator है, समझें के नहीं, तो यह सब आप अपने लिए यूज़ कर रहे हैं, यह आपके family member यूज़ कर रहे हैं, यह तो personal effect बनजेंगे, क्योंकि यह हम personal use के लिए इन चीज़ों को hold भी कर रहे हैं, और यह चीज़ है moveable भी हैं, जितने भी मैंने बोली, पर जो आपका घर है, जिसके अंदर आप रह रहे हैं, वो भी personal use हो रहा है, हमने किराये पे नहीं दिया जी, किसी तरह कोई business नहीं किया वहां से, बस हम family members यहां रहते हैं, क्या वो personal effect बनजेगा, no sir, क्योंकि वो movable नहीं है, जबारा सुने, घर movable नहीं है आपका, क्या है, immovable, सरकार की game अभाई, classes मैं हमेशा समझाता हूँ, घर जो है, personal use चाहे कर लो, personal effect नहीं बन सकता, क्योंकि personal effect बनने के लिए, movability चाहिए, game समझो, घर जैसी चीज, कुछ साल अगर आप own करो, property की कीमते बढ़ जाती, gain पर बिखती है, समझे हैं कि नहीं, तो उसे तो personal effect का दर्जा मिला नहीं, वो तो capital asset है, capital gain होगा, tax देना पड़ेगा, यह mobile phone, यह sofa set, dining table, mixers, यह किसके gain पर बिखते हैं, यार यह तो खराब क्रूब बयाती, चीज़े पुरानी हो जाती है, तो इन्हे personal effect बूल दिया गया, और personal effect capital asset है नहीं, तो कल को अगर आपने चीज़ें बेची, loss पे बेची, तो इस पे होने वाले loss को, income tax में loss नहीं माना जाएगा, क्योंकि income tax आपको कहेगा, इस आर आपने sofa set बेचे अपने घर का, वो तो personal effect होता है, अब personal effect तो capital asset ही नहीं है, तो कोई ज़रूरत नहीं है return में दिखाने की, अगर दिखाने देते तो वहाँ loss आता, और loss आता शायद gain के gain set off हो जाता, अब जो अच्छी वाली movable items है, देखो जो अच्छी वाली जिन पे gain हो सकता है, अब ये चीज़ें चाहे personal हों, पर इने personal effect नहीं माना जाएगा, पहले jewelry, जिसरा आपने कुछ jewelry item पहनी हुई है, बिल्कुल personal है, बड़े attached हैं आप उससे, भाईया सारा वक्त जब से घरिदी तब से अब तक पहन की रखी है, personal effect नहीं माना जाएगा, अब उसके बाद हो समझाता है, Jewelry is a capital asset, और जो भी profit gain arise होगा, transfer of jewelry held for personal use are chargeable, जहां से देख लें अच्छी तरह, Jewelry is a capital asset है, और जो भी इस पर फाइदा नुकसान होने वाला, वो यहां पर आएगा याएगा, Jewelry योग detail में ले जाता है, इसमें ornaments तो आएंगे याएंगे, made of gold, silver, platinum, any other precious metal, containing one or more alloy metals, definition दे रखिये पूरी, containing, whether or not, containing any precious or semi-precious stones, जिसरां कि इबर jewelry items में, on-num and so on में देखते हैं, stones भी use होते हैं, precious, semi-precious, हो, ना हो, matter नहीं करता है, whether or not, worked or sewn into any wearing apparel, वो चीज़ें कि इबर apparels में भी, चांदी, सोने का काम, कपड़ों भी कर दिया जाता है, और ऐसा है, तो उसको भी आप jewelry मानेंगे, फिर उसके बाद बूला है, precious और semi-precious stone, whether or not, in any furniture, utensils, यह सारी चीज़ें, आपको exam के लिए ध्यान रखना है, कि jewelry, ornaments, यह अगर आपके पास हैं, और आप इन्हें personal use कर भी रहे हैं, तब भी वो capital asset रहेगा, practical life में भी ध्यान रखना, अब अगली exception, जो चीज capital asset नहीं है, rural agriculture land, rural agriculture land in India, that is the agriculture land, which is not situated in any specified area, देखो ऐसा है, simple बात है, जो rural agriculture land है, वो capital asset नहीं है, दुआरा सुनना, एक तो agriculture होनी चीजिए land, agricultural, और rural area में होनी चीजिए, वो capital asset नहीं है, लोग यो गाओं हैं, जैसे वहाँ जमीन है, खेती बाड़ी में use होती है, तो उसको अगर आप बेच भी दें, देन वो आपका capital asset नहीं है, अब यह जो specified area, यह उसको short में हम बोलते है, urban agriculture land, तरकार हमें आगे बताएगी, कि कुछ अगर आपकी land in locations में है, तेन इट अर्बन, अर्बन agriculture land अगर आपकी है, तेन बेटा जी, वो capital asset है, उसको आप बेचोगे, तो capital gain आपको भूटना पड़ेगा, इसके बीचे भी same logic है, देखो जो land, वेलकुल villages में होती है, villages में, दूर दूर, far off, और खेत ही खेता हैं आपकी, तो आज की डेट में भी कीमत बहुत कम है, और वो primarily सिरफ agriculture के लिए यूज होती है, और वहाँ CLU वगेरा भी possible नहीं होता है, CLU का मतलब होता है, change of land use, कि आप वहाँ factory लगा दो, कुछ कर दो, ऐसा possible मुश्किल होता है, पर कई बर हम देखते हैं कि कुछ शहर है, उसके आसपास ही कोई गाउं है, वो गाउं की कुछ जमीन हैं, बिलकुल highway पे हैं, साइड पे रोड जारी और साइड पे जमीन है, खेत हैं वहाँ, imagine करें देखा आपने इदर, जिर्गपूर साइड देखा, करेट साइड देखा, अगर आप इदर से हैं, दिल्ली वाली साइड से हैं, तो वहाँ आपने उदर भी देखा है जरूर, तो कुछ ही सालों में वहाँ खेत हड़ जाते हैं, बिल्डिंग आजते हैं, बड़े-बड़े टावर बन जाते हैं, मॉल्स बन जाते हैं, यह सार, यह ऐसी जमीने जहातर अर्बन हो जाते हैं, जब आप डेफिनेशन बढ़ेंगे, कि क्रोडों में बिखती हैं, तो सरकार कहती हैं, जब इतना पैसा आएगा, तो टेक्स भी आएगा, अर्बन अग्रीकल्चर लाइंड को तो कैप्लेसट बोला ही जाएगा, अब दिखते जाते हैं, आस पर दी डेफिनेशन, ओनली रूरल अग्रीकल्चर लाइंड इंडिया और एस्क्लूडड़ फ्रॉम दी प्रव्यू अफ टर्म कैप्लेसट, ठीक है जी, बख्की बात, एंस अर्बन अग्रीकल्चर लाइंड कॉंचीचूट कैप्लेसट, क्याता है, जो अर्बन अग्रीकल्चर लाइंड है, वो कैप्लेसट है, अकॉर्डिंगली अग्रीकल्चर लाइंड डिस्क्राइब इन ए एंड बी, जो नीचे आने वाले हैं अभी है, बींग स्टुट्टेड इन स्पैसिफाइड अर्बन लिमिट अगर आपकी जमीन वहाँ आती है, चाहे वो अग्रीकल्चर के लिए यूज करते हैं आप, और वो मानी क्या जाएगी, क्याप्लेसट, क्योंकि वो अर्बन है, पहली जमीन, अग्रीकल्चर लाइंड इन एरिया, विदिन दी जुरिदिक्षिन, और इसको भी आप एजली इमेजिन कर सकते हैं, मैं बताता हूँ, जैसे आई वे पर ट्रेवल कर रहे हूँ, जिए क्या है था, फलाना मुनिस्पलिटी वेलकम्स यू, मुनिस्पलिटी और फलाना शहर वेलकम्स यू, बोड़ा और चलते हैं, फिर उसके आते हैं, थैंक्स फॉर दी विजिट, बन्दा कहता है मैं दो गाड़े भी ने रोकी, तो बहुता क्या है, कि आप एक मिनिस्पल लिमिट्स में एंटर कर रहे होते हैं, तो आप इसको समझो यह पार्ट को, यह वो ली चाहिए, अग्रिकल्चर लैंड, तो इसकी लिमिट वाला एरिया है, कि सारा एरिया इसकी जिरिडिक्शन में है, तो अगर यहां कोई खेद है, अग्रिकल्चर के लिए, यह एमसी की लिमिट में आता है खेद, तो यह अर्बन मनना चाहिएगा, और एक शर्त है, वो जुरूर देख लिए, पॉपुलेशन दसदार से कम नहीं होनी चाहिए, फिर, अगर सिरफ टाइप A ही रखते न, तो काफी कम जमीने ही कवर होती है, टाइप B लगाके तो भाईया इन्होंने बहुत ही कवर कर दी, और जब अब C.A. बनके प्रेक्टिस में उतरेंगे भाई, आएसे क्लाइंट यहां तो हमारे ट्राइ सिटी में तो बहुत आते हैं, जहां हमें B पार्ट चेक करना पड़ता है, अगरिकल्चर लैंट स्टिटेड इन एरिया विधिन सच दिस्टेंस मैयड, एरली in relation to the range of population shown as under, एरियल डिस्टेंस मैयर करना है, एरियल डिस्टेंस कैसे होता है कि जैसे पंची उड़ता है, सीद्धा पंची उड़ता है, तर देखो, ऐसे होता है, कि अगर एक जगा यहां पर है और यह आपका origin of journey है यह आपका destination है अगर आपको यहां से यहां पहुँचना है तो आप ऐसे सिद्धे नहीं जा सकते कही बर आप ऐसे अपनी गाड़ी स्टार्ट करोगे फिर एक आपको ऐसे घूमना पड़ेगा फिर इदर आजएगा इदर सिद्धी सड़क नहीं है फिर इदर जाना पड़ेगा फिर चौंक आजएगा जो पहले इदर जाता है फिर ऐसे घूम फिरके तो जो हम लोग जिस तरह ट्रेवल करते हैं लोग travel करते हैं एसे कि जिस तरह हमें सडके मिलती हैं हमें वैसे जाना पड़ता है ऐसे वञे City नहीं देखना हमें हमने ऐसे वञेखना है सीधे वञा, Arial distance अब हो सकता है ये ऐसे करके 12 km में आता हो और ऐसे सीधा ये 11 में आजे, ये फरकूता है तो aerial distance की हम ये कह सकते हैं कि reach ज्यादा अच्छी होती आओ देखें फिर क्या कहती है हमारी सिरकार कहता जी shortest aerial distance देख लो local limit of municipality और containment board कहता जी उपर जो हमने बताये थे न देखो पहले तो इनकी limit के अंदर ही आती थी आपकी जमीन अब इनकी limit से distant है दूर है अब कितना population according to the latest last preceding census जिसकी figures कहता है जी available है first day of previous year से पहले जैसे कि हमारे case में हमें पते ही है 1419 इससे पहले का अगर तो population वहां जिस MC से आप limit चेक करना चाहरे हो उसकी 10,000 से ज्यादा और एक लाख तक है तो आप दो किलोमेटर तक का distance देखो उसकी limit से दवारा देखे है shortest aerial distance from the local limit of MC अब MC की limit खतम जहां हो रही है ना वहां से दो किलोमेटर के अंदर भी अगर आपकी जमीन आती है तो अरबन मानी चाहेगी population कितनी? 10,000 से ज्यादा और less than equal to कितनी? 1 lakh greater than 10 और up to 1 यह हो गया अब अगर बड़ी MC है जिसकी population एक लाख से ज्यादा है और 10 लाख तक है तो भी यह 6 किलोमेटर तक फस गया हम 6 किलोमेटर के अंदर अंदर अगर हमारी जमीन आगी तो वो अरबन होई और अगर बहुत बड़ी है 10 लाख से ज्यादा कि population वाली तो बेटा आप 8 किलोमेटर के अंदर भी अगर आती है आपकी जमीन aerial distance से तो अरबन होगी चाहे वो agriculture की जमीन थी आपको उसके बेचने पर हिसाब तक दरना पड़ेगा C.A. साब से सला लेके बेचे वो ही बताएंगे कि कैसे मैनेज किया जाएगा फिर इंशी चूड ने कुछ छोटे छोटे एक्जाम्पल यहां दिये हो है जैसे इन्हों लिखा जी shortest aerial distance from the local limit 1 km population according to the last census 9,000 यह तो वैसी है 9,000 वाले पे तो क्या करोगे 10,000 से ज़्यादा चाहिए No, not a capitalist उसने पूछा था, is this land treated, is the land treated in this area a capitalist? आंसर is no second is 1.5 population 12,000 देखो, ऐसे याद रखना होता है 10,000 से उपर गेम शुरू होती है 10,000 से ज़्यादा और 1,00,000 तक distance 2, फिर 1,00,000 से ज़्यादा और 10,000,000 तक distance 6, 10,000,000 से ज़्यादा फिर सर 8 km अब आप किस रेंज में हारें सर सर मारे बाब 12,000 की population है 2 km तक तो लगेगा, यह तो 1.5 km ही दूर है यह सो गया जी, इसी तरिक्के से यह सारा आपने करना है नीचे कुछ और क्लैरिकेशन भी दी है वो पढ़ानी बहुत जुरूरी है explanation regarding gain arising on transfer of urban agri explanation 1 to section 2 1a clarify capital gain arising on a transfer of any agriculture land situated in any non-rural area non-rural मतलब urban area will not constitute agriculture revenue तो यह explanation क्या clarify कर रही है सर यह 2 1a वाली explanation है वो जो agriculture income के साथ हम पढ़ते थे तो यह clear किया जा रहा है कि भाईया अगर आपने non-agriculture land को बेच दिया उस पे capital gain rise हुआ वो agriculture revenue नहीं माना जाएगा मलगी इधर से बात नहीं बनी तो उधर से बनाने की कोशी न कर लेना यह कह कहेगी चलो जी agriculture land ही थी जार पैसे आगे agriculture income ही बना लो नहीं बै नहीं फर इतनी महनत aerial distance यह वो सरकार तो देखती रहेगी तुम तो बेखकु बना रहे हो सरकार को मले बिलकुल भी agriculture income नहीं माना जाएगा दोबरा पड़ें इन अदर वर्ड्स capital gain arising from transfer of such urban agriculture land would not be treated as agriculture income for the purpose of exemption 10.1 जिस तो आपको बता कि बड़ा primary section है exemptions का पहला ही section जो agriculture income को exempt करता जब हम detail में बढ़ते हैं तो एक exemption नहीं है बलकि clarification ही है उसके बिच्छे एक reason है जो मैं क्लासी में बिशाँ बताता हूँ तो clear कर रहा भाई हूँ कि ये वो agriculture income नहीं है कि तो 10.1 में जाके exempt करा ले और इस पर तो तुझे tax देना ही पड़ेगा such gain would be eligible to tax spelling थोड़े ही दरुदर होगे ख्यार अंग्रे जी ये माफ करो कोई बात नहीं अब उसके बाद सर्फ बाद topic में वापिस लाना बहुत जुरूरी होता बच्चे को बात ये चल रही थी कि कौन सी चीज़ें capital asset नहीं है stock and trade नहीं है personal effect नहीं है then जो rural land है agriculture वाली rural land है वो नहीं है capital asset अब कुछ और चीज़ें भी है जो नहीं है capital asset जैसे कहते है specified gold bond ये थोड़ी पुरानी सीरीज है इनकी ये भी capital asset नहीं होते है special bearer bond gold deposit bond issued under gold deposit scheme 99 ये last वाला जुरूर याद रखना कि ये scheme मुदी जी लेके है देजरा इस पे सवाल आ सकता और deposit certificate issued under gold monetization scheme notified by central government 2015 वाली है ये भी जो है वो आपके capital assets नहीं है फिर उसके बाद वो थोड़ा समझा रहा है कि property word पे थोड़ा बात हो जे property include and shall be deemed to include any rights in relation to Indian company including the rights of the management or control ये वो वुड़ा फोन वाले case के कारण हुआ था जहां वो मैंने section 9 में बात की थी कि जैसे आपको right मिल गए management और control के तो वो चीज भी हम capital asset मानेंगे तो property का वो सारा हिसाब किताब यहां बताया गया उसके बाद इनोंने इसको बड़े अच्छे flow chart में भी दे रखा बाकी जी कुछ इसके साथ ना कुछ कादी capital asset के साथ मैं क्या वो भी आपके सामने रखी दें कभी इतना वैसे CA exam में देखा नहीं बट आने को आ सकता होता है जैसे यह बात होती है बढ़तनों की पहले तो जैसे silver utensil कहते है capital asset है के नहीं बच्चे बूचते हैं समझाएं है के नहीं सर कई के स्लोजेंस पर आप चेक कर सकतो यह वाला काफी popular CA final में भी आप पढ़ोगे इसमें क्या हुआ असेसी sold silver utensils which were in the form of thalli, katori, tumblers असेसी stated की said utensils were for personal use अब इसमें जो बंदा था उसने कुछ चांदी के बरतन आपको दिखाई दे रहे हैं कि क्या-क्या था बेचे हैं और income tax वह लगता उसके पीछे पढ़े हैं कि भाई आपको tax देना होगा असेसी कहता है कि भाई देखो यह तो personal use के लिए थे और यह तो cover ही नहीं होते capital asset के नदर अब यह आपने देखा है ने कहा कि नहीं भाई तुम गल्थ कर रहे हो text हो अब बेस है अब शुरू होगी तारीख पे तारीख तारीख पे तारीख देखते हैं कैसे होता High Court held that the silver use consists of this which are meant for personal use although they may not be used day-to-day basis Court ने कहा कि भाई देखें यह है personal use के लिए अब जुरूर ही नहीं है कि यह रोज यूज कर रहे हो इन बरतनों को कि आम होते हैं चांदी के बरतन कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है the main factor in deciding whether article constitute personal effect is the nature of article यह तो चीज क्या है वो decide करेगी कि वो personal effect है कि नहीं अब इसी चीज है चांदी, कटोरी, धाली, चमच यह नॉर्मल है इस तरह की चीज होती है the case was in the favor of sacy how a large number of same type of silver article cannot देखो पहले यह देख लो case was in the favor of sacy अब इस सवाल कुछ है जा आजे कुछ MC क्यों आजे जिसमें वो silver utensils कह दे हैं आपके पास number of same type of articles हो silver के यह कहता हम नहीं मानेंगे as having being held for person use assessing authority has to find out has to find out what are the articles which should be reasonably held by sacy for person use लोग अब इसमें यह कहानी ना शुरू कर दें कि इन ही में investment कर लेते हैं भाई इसमें पर tax में लगता बाद में बेचने में यह अगर आप बहुत ज़्यादा कठे करके बैठ जाओगे फिर assisting authority मतलब कि department चेक करेगा कि इसमें कितने personal use के लिए माने जा सकते हैं और कितने नहीं तो बाकिए अगर आप और इस पर interest लेते हैं नेट वेरा सर्च करते हैं तो और भी कही judgments हैं पेपर के लिए दोबारा बता दें silver utensils normally personal effect मानने फिर बेटा जी एक और case आया जिसमें इन्होंने पुछा कि whether capital gain arise on sale of gold bars used for the Pooja यह है जी CIT versus HH महराजा राना हिमत सिंग जी इसमें इन्होंने जी इतनी gold bars, silver coins bars, बेचे और उन्होंने कहा कि कोई capital gain gain यहानी arise होगा राजा जी कह रहे है यह capital asset नहीं होते these are outside the definition of capital asset इनकी कहानी धोड़ी और जबरदस्ता, सुने इनका कारण क्या था वहाँ तो बरतन थे, यहाँ तो देखो बहुत कुछ है The Sessi claimed these articles found personal effect महराज कह रहे हैं कि यह भी personal effect है as they were used by Sessi and his family for personal use as it was evident that they were used for the purpose of Mahalakshmi Pooja and other religious festivals in the family imagine करो बटब कई वर फिल्मों में भी ऐसा scene दिखाया जाता कि Pooja हो रहा है यह वहाँ वो Pooja हो रही है और वहाँ वो अपनी सारे जेवर सोना, पैसे वो सब रखे देते हैं कि देवी, कुल देवी खुश होगी कि आगे इसमें और वृद्धी होगी तो ऐसा यह करते थे यह सारी चीज़ें करते थे यह अगर इसमें मान जाते न फिर तो लाला जी ने क्या करना था अगली बार प्रॉप्टी के कागजात भी रखते ने पूजा में क्याना था यह तो बस पूजा करने के लिए बाकी तो इसमें हमने पैसा नहीं लगाया शेयर सटिपकेट भी रिखवा दो वहीं पे यहां तो नेच्रोल नहीं माना जा सकता था क्या हुआ फिर इस कंटेंशन वास रिजेक्टेड by the appellate authority as well as the high court supreme court also decided the case against SSC as according to this these articles did not constitute the personal effect supreme court ने भी माना कि यह चीज personal effect नहीं है तो यह मेरा जी कुछ idea था कि मैं आपको पहले इस video के थूँ ज़रा idea दो कि capital asset क्या है फिर आप अगर video को like करते है comment करते है share करते है channel को subscribe करते है तो हम और लेके आएंगे नहीं तो हमें भी क्या जुरूरत है ठीक है जी तो request है कि maximum इसमें interest दिखाएं तांकि ऐसी अच्छी अच्छी video और बनती रहे ओके बेटा जी bye bye